और एक निवेदन आप सक्से करूंगा जिसके घर में किलेश ज्यादा मचता हो बहुत ज्यादा किलेश मच रहा हो बहुत ज्यादा जगड़े होते हो बहुत ज्यादा तो महाराद संकर भगवान पर थोड़ा सा चावल एक कटोरी में गला लो थोड़ा सा चावल गला पर उस बुद्वार के दिन कोई भी बुद्वार संकर जी के मंदर में जाकर संकर भरवान के शिवलिंग पर उस चावल का लेपन करो साथ लोटा पानी मात्र साथ सेवन साथ लोटा पानी संकर को समर्पित करो शिप को समर्पित करो अपनी कामना करकर अपना भावरा जब आपीश चलो जिस कटोरी में से भगवान शंकर को आपने उक्तन लगाया था वो ही कटोरी घर लेकर आप घर के मूल मूल इस्थान जो भी हैं हर हॉल में कमरे में उसकी एक एक बिंदी लगा दीजी मातर तीन बुद्भार आपकर लीजी आपके घर में कभी किलेश नहीं हो सब भूमी का कितना भी दोश होगा सिद्धो जिस घर में रुपिया आ रहा है जा रहा है एक रुपे कमारा है वह सब रुपे खर चो रहा है घर में पैसा नहीं दिखरा बेपार तो अच्छा कर रहा है, घर में चार-चार लोग कमा रहा है, सब कोई विलकर कमा रहा है, तो ओभी पैसा नहीं दिख रहा है, तो ओभी धन नहीं दिख रहा है, रुपिया नहीं दिख रहा है, महाराज अगर धन संचिता में नहीं पड़ रहा है, धन संचिता में नह में थोड़ा सचावल थोड़ा सचावल और हमारी यहां चावल के साथ में चावल की धान आती है आपको बजान में मिल जाएगी चावल की धान जिसको जो का बाग अलग हो जाता है जो गहूं की हो जाती पर चावल की धान करते हैं इसको इन तीनों को एक कटोरी में रख लो तीन हो पानी में गलाना नहीं है बस कटोरी में रखाएं महाराजा दरवाजे के नजदीक में जब दरवाजे से अपन बाहर निकलते हैं तो उल्टे भागने उसको रख दिया जाएं घर से एक लोटा पानी जिसमें कच्चा दूद मिला हो वो कटोरी शनीवार के दिन रखकर रविवार को उठाकर ले जाकर कलस नीचे रखकर सीदे हाथ में कटोरी रखकर संकरजी को समर्पित कर दो जल चड़ा दीजिए बाबा भोले नापके जो चरण पादूका है उस पादूका में वही तिल्ली वही चावल का भाग वही जओं जो आप चावल का धान बोलेंग दोनों भाग पर समर्पित कर दो आते समय वो दोनों भाग पर चड़ी हुई तीनों चीज़े उठाकर लेकर आ जाए दुकान में व्यपार में व्यवसाई वाली जगा पर उसको रख दीजिए कभी जिंदगी में संपदा कम नहीं होगी हुआ संपदा बड़े हैं तीन देव ने बनाए मेरे शंकर में निर्मित कि एक पल एक घड़ी एक च्छन शिल बना चार महिने चतुर मास के भगवान विश्णू देव सोनी एका धसी पर जब सोने जाते हैं तो भगवान शंकर को बुला करते हैं यह चार महिने जितना स्थान पुन्य सत्कर्म संकिर्तन भजन कीर्तन जो होगा संकर यह मैं नहीं करा सकता तुम करा सकते इसलिए चतुर मास की शुरूबात ही स्रावन से इसलिए चतुर मास की शुरुवात ही स्रामन से संकर कते हैं पहले जल में चड़वाता हूँ पहले में भजन करवाता हूँ इसमन करवाता हूँ कीर्टन करवाता हूँ जितना भजन दान पुन इसमन नाम कीर्टन जो होगा चतुर मास की अंतरगर दान करो, पुर्णने करो, सतकर्म करो, चाहे गुँ माता को दो, चाहे बेहन बेटी को दो, चाहे किसी भिच्चूप को कुछ दो, उस समय तुमारे चेहरे पर तुमारी नेनों में अशरूण नहीं होना चाहिए उस समय तुमारे चेहरे पर परसनमता होना चाहिए घर पर बेहन बेटी आ जाए और बेहन बेटी र pieskin बांधनेों आई पेहन बेटी तिस्ते वार पर आई और तुमने एक साड़ी दी या पांसो रुपे दियए यह हजार रुपे दिये यह दो हजार रुपे दिये और भावी का मुझ भगोने जैसा हो गया चेहरा उत्रा हुआ भाई राखी बंदवाने बेठा तो पहले जेब में अंदर से जाकर पत्नी से पूछ कर आया इसको पांसो देना है कि तीनसो देना राखी बंदवाने से पहले पांटे पर बेठने से पहले आसन पर बेठने से पहले सोफे पर बेठने से पहले जब भाई राखी बंदवाने बेठता है तो पहले अंदर जाकर आपनी धर्म पत्नी से कुछता कितना दिना है क्यों भहिया कमा तू रहा है लातू रहा है तो फिर धरम पतनी से क्यों पूछा कि कितना देना है पतनी को ये कहना था आज मेरा मन है बहन साल भर से नहीं आई कुछ तो लागडाउन में चार मेहने से फोन तक पर बाती बात होती रही आई नहीं एक साल हो गया मेरा मन कर रहा है आज मेरी बेहन को में 2000 रुपे देदू सारी के भी हो जाएंगे, चूडी के भी हो जाएंगे और देना हो जाएंगे, आज मेरा मन कर रहा है तुम्हें बोलना चाहिए तुम्हें बताना चाहिए और अगर पतनी को कहे पती कि तुम 2000 रुपे दे रहे हो तो धर्म पतनी का फर्ज है धर्म पतनी का फर्ज है क्योंकि तुम भी किसी की बेहन हो तुम भी किसी की बेटी हो तुम्हारा फर्ज है कि तुम अपने पती को कहो सुनो, एक किस्सो देो मना नहीं है, पांसुर रुपय अलग से चूड़ी के देदो पांतोर रुप्या लग से बेहन बेटी आई है तो गाड़ी का किराया दे दो ये जब धर्म पतनी अपने पती को कहेगी पती के चेहरे पर प्रसंदता होगी मुझे उम्मीद है आज आप अपनी ननंत को दे रहे हो तो आप जब अपने माई के जाओगे तो आपकी विभावी इतना ही सम्मान देगी क्यों? एक उंगली जो हम किसी पर उठाते हैं तो ये तीन उंगली हमारी ओर जाती है हम एक के लिए अगर विवस्था करते हैं तो कही न खहीं आपकी विवस्था भी पूर्णता में हो पाती है आपका भाव आपका आनंद आप किसी के लिए अगर समर्पित हो रहे हो आप किसी के लिए समर्पन कर रहे हो आप किसी के लिए अग्रिने हो रहे हो तो वहां से उनता का अग्रिने का भाव तुमको भी प्राप्त होगा रक्षा बंदन पर भाई राखी बनवाने बेट रहा है तो धरम पतनी से पूछ रहा है कितने रूपे देना है प्राण छूटने के बाद भगवान विश्णू लच्छमी से पूछे बता इसको नरत बेजू किस्वर अरे बोलो तो रहे भाई भगवान विश्णू अगर अपनी पतनी से राई ले तो भोले नाथ देने से पहले पारवती से राई ले तो इंद्र कारे समालने से पहले इंद्राणी से राई ले तो ब्रह्मा ब्रह्मानी से राई ले तो नहीं नहीं अगर यमराज अपनी धर्म पतनी अपनी धर्म पतनी दक्षिन से पूछे ए दक्षिना तू बता कि ये जो मरा है इसको मैं स्वर्ग भेजू की नर्ग तो सबसे ज़्यादा अगर दक्षिना देवी बोलेगी तो एक ही बात बोलेगी यमराज की पतनी एक काम करिये, इसको नर्ग भेज दो क्यों? क्योंकि ये कभी दक्षिन मुख करकर कोई कामी नहीं करा? बोलो दक्षिन मुख करकर कोई कारे करता? दक्षिन मुख करकर कोई पूजन करता? दक्षिन मुख करकर कोई इसमान करता? दक्षिन मुख करकर कोई सेवा करता? अपनी पतनी से नहीं पूस्ता भगवान विश्णों लच्छमी से नहीं पूस्ते कि इसको क्या देना है ब्रह्मा ब्रह्मानी से नहीं पूस्ते कि क्या देना है शंकर पार्वती से नहीं उसे कि क्या देना है तब केवल उनकी विचारधारणा केवल वही देखा जाता है कि उसका भाव कि उसके भाव कि सिद्धता कि पर आज का जमाना बेहन जैसे यह राक्षी पानने वहीं चलो बैठों पाटे पर अंदर अभी आया अंदर गया इते देना इस साड़ी रखी है म लाकाल दी मैंने है यह साड़ी देना और सुनो अगे तुने जो अपनी साथ म् assumptions करे तो तुझ कैसा लगेगा तीन को देने से कभी नहीं घटता शुमाह पुरान की कथा करती है पहला बेहन बेटी को देने से दोसरा गवमाता को देने से तीसरा संत ब्रहमन को देने से कभी नहीं घटता महारा बढ़ेगा घटेगा नहीं बेहन बेटी को देने से कभी घटता नहीं है तुमने जो दिया उसका चार गुना अगले साल तक तुम्हें प्राप्त हो जाएगा गवमाता को एक रोटी दी है गवमाता के निमित्त से एक रुपिया निकाला है गवमाता के निमित्त से एक रुपिया भी अगर तुमने दान करा है पुण्य कर आए उसके निमित का आगले वर्ष तक यही तारिक लिखे रखЕТना पुण्य प्राप्तों होता है कितनी प्राप्तों होते हैं तिसरा संत्वरहमण को देने से घट्ठा नहीं है आपने जो दिया उसका हजार गुना आपको प्राप्तों हो जाता है अजार गुना श्री शिवाई नमस्तु प्पुहम् हम श्री सब्स्राइब करें शिवाई जोगें पाश तु खेक्ट वे आप अपके देन सहीं हमारे शिवाई नमस्तु प्पुहम् हम